यहाँ पर हमारे पास इंटीग्रेशन का एक क्वेश्चन है। बेसिकली हमने यहाँ पे प्रूव करना है left hand side equals to right hand side. तो यहाँ पर हम लिखते हैं कि शुरुआत करते हैं लेफ्ट हैंड साइड से और इसको हम आई ले लेते हैं, लेट आई। ठीक है, क्लियर दिख रहा है कि ये पार्शियल फ्रैक्शन से होगा because denominator में हमारे पास इस तरह से हैं तो ये सेपरेट हो जाएंगे। तो हम यहाँ पर पार्शियल फ्रैक्शन करेंगे। अच्छा, जब भी हमारे पास ये स्क्वायर में होता है तो हम क्या करते हैं, a upon x plus b upon x square, ये हो गया है। एलसीएम लिया, ए के साथ हमारे पास क्या नहीं है, x and x plus one, x plus one plus c times x square हो गया। और लेफ्ट हैंड साइड में तो आप देख ही सकते हैं, दोनों का डिनोमिनेटर हटा देते हैं तो हमारे पास हमें क्या मिलेगा, ये हो जाएगा a x x plus one b times x plus one c x square. अब अगर हम पुट करते हैं, ए बी सी निकालने का बहुत अमेजिंग तरीका है। X equals to zero put करेंगे तो यहाँ पर ये हो जाएगा वन इक्वल्स टू ये ज़ीरो, ज़ीरो प्लस वन और ये ज़ीरो, और यहाँ से हमें बी मिल चुका है वन। अगर हम x put करते हैं माइनस वन, देखो ज़ीरो क्यों पुट किया, because इसके नीचे ये है, अगर इसे ज़ीरो पुट करेंगे तो x zero आएगा। यहाँ x plus one को ज़ीरो पुट करेंगे तो x minus one आएगा, इसलिए यहाँ पर x minus one हम पुट कर रहे हैं। उससे होता क्या है कि काफ़ी सारा ज़ीरो हो जाता है, जैसे ये हमारा ज़ीरो हो जाएगा और ये भी ज़ीरो हो जाएगा, तो ये हो जाएगा zero plus zero plus c into minus one का होल स्क्वायर, तो सी भी वन आ गया। और अब हम x कुछ भी और पुट कर देते हैं, वन पुट कर देते हैं, ठीक है, इससे ज़ीरो नहीं आएंगे बट आंसर हमारा आंसर आ जाएगा because दो तो पहले ही आ चुके हैं। तो one equals to a times ये एक्स वन है, ध्यान रखना, ठीक है, तो ये टू हो जाएगा, प्लस बी वन है तो ये भी टू हो जाएगा, और सी वन है तो ये पूरा वन हो जाएगा, क्योंकि सी भी वन है, एक्स भी हमने वन ले रखा है।
अच्छा वन इधर जाएगा तो कट जाएगा, तो सिंपली टू ए आ जाएगा टू और ए आ जाएगा माइनस, ये माइनस टू है, ए माइनस वन आ जाएगा। तो हमें ए बी सी मिल चुके हैं, ठीक है। तो जो इंटीग्रल है, लिमिट है वन टू थ्री, यही है ना, one to three, a upon x plus b upon x square plus c upon x plus one, ये हो गया है ना, यही सब। ओके, अब हमें यहाँ पर इंटीग्रेट करना है, तो ये जो है इसको एक काम करते हैं, ये ऊपर लेके जाते हैं, one to three minus one upon x power minus two upon, तो वन के अलावा यानी यहाँ पर पावर वन है, यहाँ पे पावर वन है, तो वन इनको तो ऊपर लेके नहीं जाते because ये लॉग में आ जाएंगे। इसके अलावा कोई भी और पावर होती है तो उसको उस तरह से ऊपर ले जाके फिर एक्स पावर एन का फॉर्मूला हम रख देते हैं। लिमिट अब तो सीधा इंटीग्रेट कर सकते हैं हम, माइनस लॉग एक्स, ये होगा माइनस टू प्लस वन यानी minus one upon minus one, one two three. Okay, यहाँ पे इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं। देखो ये भी लॉग में है, ये भी लॉग में है, तो लॉग की प्रॉपर्टी लगा सकते हैं हम, और नहीं भी लगाएं तो भी काम चल जाएगा। ये अगर हम प्रॉपर्टी लगाते हैं, जस्ट मैं आपके नॉलेज के लिए कह रहा हूँ, तो क्या बन जाएगा, ये चीज़ ऊपर आ जाएगी अपॉन एक्स, ये नीचे आ जाएगा, ठीक है ना, माइनस वन अपॉन एक्स ये हो जाएगा। इस तरह से ये थोड़ा शॉर्ट हो जाएगा। बाकी आंसर तो वैसे भी आ जाएगा अगर आप ऐसा नहीं भी करोगे। अपर लिमिट पुट करेंगे हम, थ्री पुट करेंगे तो ये फोर अपॉन थ्री हो जाएगा, माइनस वन अपॉन थ्री, और लोअर लिमिट पुट करेंगे हम तो two upon one minus one upon one, ठीक है। Log four upon three minus one upon three minus log two plus one, ठीक है। अब यहाँ पे ये दोनों लॉग के हैं तो यहाँ पे प्रॉपर्टी लगाई जा सकती है लॉग की, बिकॉज माइनस में है तो डिवाइड हो जाएगा। तो फोर अपॉन थ्री को हम टू से डिवाइड करेंगे यानी टू नीचे आ जाएगा, वन माइनस वन अपॉन थ्री होता है टू अपॉन थ्री, तो ये कट जाएगा, ये टू आ जाएगा, तो ये आंसर आएगा log two upon three plus two upon three है ना, और ये आ चुका है right hand side, hence proved. Okay, I hope आपको ये सोल्यूशन समझ आएगा। राइट हैंड साइड ये है ना, two upon three plus log two upon three, ये।